डॉक्टर बाबा साह्ट आंबेडकर ओपन युनिवर्सिटी नमस्कार डॉक्र बाबा साह्ट आंबेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना चैतन्य स्टूडियो मा उन्isième डॉक्र आप सर्वेनू हार्दिक स्वागत करू छू लतनी केवी परिस्थीती हती, कई स्थीती हती, केम जैन धर्माने बउद धर्मनों उदाय थायो, शु कारणों हता, तो ए आपणे सामाजीक अने धर्मिक स्थीती केवी हती ए समयमा, ए आपणे जानी शु, ए साथेज महवीर स्वामीनु जीवन, एमनु प्रारंबिक जीवन शु हतु, अने कई रीते ए जैन धर्म सुधी पहुच्चया, अने लोको सुधी जैन धर्म पहुचाड़ेओ, ले महवीर स्वामीना जीवन अने उपदेश नी जानकारी, ए आपणे आजना लेक्चर थी मेड़वीशु, आउ प्रांत, जैन धर्मनी विशेष्टाओ, एन विशेपन आपने मित्रो आजे चर्चा करीशु, मित्रो महवीर स्वामियाने जैन धर्मनी वाद करता होई है, त्यारे एक वाद ही अगत्या नीछे के इस्वीशन पूर्वेनीचे छठी सदी छे भारतिय संस्कुलूती ना इतिहास मा, ए सामाजिक अने धर्मिक शेते क्र जुठावानों प्रहत्न करेवतों, जीवन मा दुख, असंतोष, चिन्ताओ, मुक्ती माटेना मार्गनी शोदगोण सबंदे चिन्तन शरू थाई गयू हतों, आसाथे नवा दार्षनिक सिध्धानतों औने संप्रतायों अस्तित्व मा आव्या हता, एवो उल्लेक माड़े चे के वैदिक धर्म, ए बंधन, आम सो स्वारी, आप प्लेन अथतू पाच्छू, वो फ्रस्ट टाइम ट्राइ करू यू, एवा उल्लेक माड़े चे के वैदिक धर्म बंधन मा थी मुक्त थवा, लगबग 62 जेटला धर्मिक संप्रतायों, अस्तित्व माड़े चे के अने नेताओए अवाज उठावे वा तोने आ बधामा बौद धर्म और जेटला धर्म वधारे लोक प्रिया थाया, ग्रियानी, तपस्वी, त्यागी, विद्वान, ब्रामनों पन बौद धर्म और महवीर नी साथी रहा, अने तेमा थीज, आप बौद धिक क्रांती, धर् नी शरुवात थाई, तो मित्रो, आओ आओ आपड़े महवीर स्वामी और बौद धर्म और जैन धर्म ना उधर्म ना कारणों समझिये, बौद धर्म ने जैन धर्म नी वाद करिये, तो सव प्रतम, वैदिक धर्म नी जटिलता हाती, वैदिक धर्म मा जे प्रवेशली बुराईयों ने दूर करवा माटे अनि आ बुराईयों जे छे आ बुराईयों नी सामे बौध धर्मा अने जैन धर्मा ए ना उदाये सव मोटो फाडो बौध धर्मा ने जैन धर्मा ना उदायनो रहो वैदिक धर्मा नी जटिलतानी वाद करू मित्रो तो रुगवेद ना स पुर्वे नी छठी सदी सुधी ना समय मा नी वाद करिये तो ए समय मा जे धर्म चे एक कर्मकांड आडंबर अने रुडियों नू घर बनी गयो हतो। साधन मटी ने सद्य बनी गया हता। ब्रह्मनों ये पोतानों स्वार्थ साध्वा अने यग्नने वदूने वदू जटिल अने यांत्रिक बनावी दिधा हता। आने आजे साधा अने सरड यग्नों हता एक गुरूपती पोते पोतानी रिते यग्न करी लेतो। एमायने पुरोहित के ब्रह्मनों ने जरूर ना हती। के आवश्यक्ता ना हती। परन्तु जन्मत्थी मांडी ने बद्धीज करी आओ, जन्मत्थी मांडी ने मृत्यों सुधी मां एवँ कोई कामज ना हतु। के जे ब्रह्मनों वगर थाई शके, के ब्रह्मनोंने पुछा वगर करी शकाए। समस्त समस्याओनू मूर्तो वेदमा हतुज, परन्तु आ वेदोंनी व्याख्या करवानू अधिकार जेछे न, ए मत्र ब्रह्मनोंने जहतो। आने आथीज ब्राम्मणों ए धर्मना नामे साम्मान्य जनताओनू शोक्षण करवानू शरू करियू। ब्राम्मण पुरोहितो ए प्रुत्वी परना देवो एटले के भुदेव बनी गया। अने तेमनू जीवन ए विलासीन बनी गयू। आचराण ब्रस्ट थाई गयू। तेमनू जे नैतिक छे ए अधपतन तरफ थवा मंडियू। अने आवासमय बुद्ध अने महवीरे ब्राम्मण वर्चस्वनों वीरोध करियू। आगड़ छे मित्रों खर्चाड धर्म। जे वात करी के यगनों नी जे रिते शरुवात थाई गयी हती। ब्राम्मणों वगर यगन जे आ जट्टील यगनों हता। अने जट्टील यगनों उपर ब्राम्मणों नुझे प्रभूत्व थाई गयी हती। एन आ कराणे आखो जे धर्म छे एक खर्चाड थाई गयी रिते मित्रों। तो वैदिक धर्मना जे कर्मकांडो अने जट्टिलताओ तो वदी गई हती, परंतु साथे में तमने वात करी कि मित्रों पहला जे यगनों हता, गुरूपत आती पोते करी शकता आता, परंतु धीमे धीमे, ब्राम्मनों जुमात्रा आ यगनों करी शकता आता, अने आ जे जरूर पड़ती यगनो मैनाओ सुधी वर्षो सुधी चालता अने मोट्टा प्रमाण मा आ यगनो मा पशुओनी बली अप्पा मावती तेना थी पशुओ अने धननी हानी थती अती अने एमा पण पूरो ही तो जेछे अब्राम्मानों छे एमी धननी लालचा ए ओची थती न आना कारणे आ मनिश्यो माटे आवा खर्चाड यगनो अशक्य बन्या हाता अने तेनी सामे बुद्ध अने माहवीरे समाज शमक्ष बीन खर्चाड धर्म मुक्यों आगण मत्रो वाद करिये तो वण व्यवस्थानी वण व्यवस्थानी वाद करू मित्रो तो बउद आने जैन धर्मना उदरी ना कारण मा एका महत्वनु कारण ए वण व्यवस्था छे रुगवेद ना समय मा मित्रो जे वण व्यवस्था हती ए जनम उपर आधारी थती परन्तू धीमे धीमे आजे वन व olvस्ता चे ऐ कर्म उपर आधारी ठती गई परन्तू हुँ ज़ारे वार्त करू छा त्यारे इस्वी सन पूर्वेनी छटी सदीनो ज़ारे समय छे त्यारे आ आखी वन व sता चे जन्मना बढ़ले कर्म उपर आधारी ठती अने आवी जड वर्ण व्यवस्था प्रत्ते साम्माने जनताए अवाज उठावानू शरू कर्यू क्यारे जारे आजे वर्ण व्यवस्था चे आवर्ण व्यवस्था माटे सव प्रथम क्षत्रियों एनी सामे अवाज उठाव्यों तेमने भ्रामनों नू वर्चस्व चितु हतु। वड़ी अध्यात्मिक अने दार्शनिक शेत्रमा पन क्षत्रियों खुब ज आगण वध्या हाता। उपनिशदिकालनी वाद करू तो मित्रो राजा जनक, अश्वपती कई-कई, प्रवाहल जैवली, जेवा क्षत्रियों पंडितों ने पन अश्चरे चकीत कर नाख्यात, यहमने पन मात आपी दिदी अती। आ ए बिजी वद करू मित्रो, तो क्षत्रियों तो पूरो होई तो ना एकाधी कार्नी इरशा थी एटला बदा बढ़ता हाता। अने आवीस्थितिमा खत्रियों धर्म सुझधाणाना आंदोलनो नो मार्ग लीदो। शत्रि लोखनन ना वजारो ना ओप्योग ना कारण खेती लायक जमीन मां वध्यारो थायलो हतो पहलो जे वर्ग छे जे वेश्यों नो जे खेती अने शिकार साथे संकड़ों लो हतो आ वर्ग मा जे खेती एमने जे खेती करवानी प्रक्रिया छे एमा लोखंड नो शंचोधन थता आ लोखंड ना शंचोधन ना कारणे आ लोख को खेती मा कुब जे प्रगेते करी रहा हता एमनी खेती लायक जमीन मा वधारो थाई रहे हतो तेमा वधूने वधू पशुओनी जरूर पण उभी थाई रहे हती तेथी पशुओनी जालवनी थाई ते जरूरी हतो जारे सामेपक्षे वेदिक यगनो मा पशुवद चालू हतो तेथी वेश्योनो प्रथम वर्ग खुबज नाराज हतो बउद अने माहवीरे यगनो मा थती आपशुवद इंचानो विरोध कर्यो हतो आउप्रांत वेश्योनो जे बिजो जे नानो वर्ग हतो पड़ खुबज प्रभावशाडी वर्ग हतो आ वेपारी वर्ग एमनी वाद करू तो खुबच सहस प्रिय जंगलने विंधनार दर्याने खेडनार आ वर्ग हतो वानिज प्रिय वर्ग हतो अने आ वानिज प्रिय वर्गे पोताना व्यवसाईनी प्रगती माटे देववादी तत्वग्णान करता पुरुष वादी तत्वग्णान अनुकूण खुबज आवतू हतो अने आना कारणे समागर समाज ए पुरुषार्थ तरफ वडेलो हतो अने ते व्यवसाईक उन्नतीनू पगतियो हतो अने माहातमा बुद्ध अने माहविर स्वामी बन्ने पुरुषार्थ उपर जोक बन्ने पुरुषार्थ उपर दबाण मोकेलो हतो देवकृपा उपर नहीं आव प्रांथ खत्रिय वर्गवनी वाद थाई वैश्य वर्गनी वाद थाई हवे आपने त्रीजा वर्ग नी वाद करिये तो समाजनों त्रीजों वर्ग शुद्रों नो वर्ग, त्या अनार्यों नो वर्ग, मित्रों आ वर्गने समाज मां कोई ज स्थान ना हतो, आ वर्ग ए भोग विलास नी भव्यता मां राचता, आर्य धर्ममना शुद्रों नी अगना सुखो क्या आ जगतना सुखो मले तेवी तेमने कोई आशापन देखाती नहाती अने आवा समय बुद्ध अने महवीरे त्याग ब्रदान धर्म अपनाव्यों जेमा स्वर्गनी कल्पना नहाती जेमा ब्राम्मन सुखो ने शन भंगुर गणवामा आवेला हता तीरस्कुरूत अपमानीत शुद्रो अने अन्यार्यों पन बौद अने महवीरे गवरव अने सन्मान द्वार अने आवा सन्मान द्वार खोली आपेला हता मित्रो दर्शक एमा लखे छे कि कचडायल काडा अनार्यों मा मुनियों मा मुनिश मा हरीकेशी हरीकेशी ये उपलिश जेवा लोकोपन थैला हता मित्रो आगण वात करिये तो संस्कुरूत भाषा प्रतिनो असंतोश मित्रो वैदिक धर्मनी वात करिये तो वैदिक धर्ममा मोट्टा भागना बद्धाज गरंथो छे संस्कुरूत भाषा मा लखायला छे संस्कुरूत भाषा जे छे ए समय नी सामान्य जे जन जीवन छे एनी भाषा ना हती ए समय प्राकुरूत और पाली भाषा नू महत्व ए समय वधार हतु अन्य एना करणे संस्कुरूत भाषा प्रति ए समय मा असंतोश होबध हयो अने माटेज आ संस्कुरूत जे संस्कुरूत भाषा छे एना प्रतिन आ संतोश ने बउध धर्मा अने जन धर्मना उदयन मा खास कारण गणी शकाए आ समय नी बोलचाल नी जे प्राकुरूत अने पाली भाषा हती अने बद्धा जे धार्मिक गरंतों जे संस्कुरूत मा लखाएला हता आना कारणे धार्मिक रिया कांडों पन संस्कुरूत मा संपन था आता अने ते समय केवड ब्राम्मनों जे संस्कुरूत भाषा मा वधारे प्रमिक हता ते थी बद्धा कार्यों तेमना द्वाराज गरावा पड़ता लोकोंने संस्कुरूत भाषा मा कोई ये समझ पड़ती नहाती अने ते थी बउद अने महविर स्वामी ये जे पोतानी नो आ संतोष छे एने बउद धर्मा ने जैने धर्मना उदाय मां महत्वपून फालव आप्यों छेलू छे मित्रो उपनी शदोनो प्रभाव मित्रो उप्रोक्त जै सामाजीक धार्मीक स्थीती मां धर्म सुधाणा आंदोलनोय प्रेणा अप्या दुपून उपणी शदोय करयों उपनी शदो मां वैदिक धर्मनी जैन बढ़ायों औने बुरायों उपर प्रकाश पाड़वाम आवयो हतो एटलू ज नहीं उपनिशदों ना विचार कोई यगनने एक संसार सागर्मा डूबनारू साधन गणावी अने यगनों कर्मकरांडों अने ब्रह्मनों ना वर्चस्वनी भारे टिका करी उपनिशदों स्पस्ट पणे माने चे के मोक्षनी प्राप्ती यगनों थी नहीं पन ग्ण्याने थी थाई छे तेमा अहींसा अने पवित्र आच्राणों पर भार मुक्वा माव्यो हतो टुंक मा जैन धर्मा अने बवध धर्मनी प्रुष्ट भूमी ए उपनिशदों बांधी आपी अने आमा मित्रों खास वात करू तो आरसी मजबुनदार पन नोंधे चे तेम बवध अने माहवीर बन्ने तेमना मुड़ुबुत सिद्धानतों छे ए उपनिशदों माथी लिधेला छे बन्ने वेदोंने इश्वरिय मानता न थी अने आम जे इस्वीशन पूर्वेनी छठी सदीना समयनी उप्रोक्त सामाजिक धार्मिक स्थिती आपने जोई औने एक कया कारणों थी बौद धर्मा औने जैन धर्मनों उदय थयो ए आपने मित्रों ही जोईू अगल वाद करिये मित्रों तो माहवीर स्वामी औने जैन धर्मनी पूर्म भूमिकानी वाद करिये महवीर स्वामी औने जैने धर्मनी पुर्व भुमिकानी वाद करू तो पहला मित्रो ए वाद करवी खुब जरूरी चे के जैने धर्मनी जे मान्यता मुझब महवीर स्वामी चे एदर जैने धर्मना स्थापक नथी परन्तू ते छेल्ला 24 मा तीर्थ कर चे ते युग मा भारत मा धर्मक्षित्रे खुबज परंपराव चालू अती एमा ब्राम्मन अने श्रमण परंपरा एम बे परंपराव प्रचली थाती ब्राम्मन परंपरामा अपड़े अगाउजम वात करियें यगनो अने कर्मकांडने महत्वा अप्पामा आविलू हतु अने जैनों मुल वेदू हतु जारे श्रमण परंपरामा त्याग तपष्या चारित्रे उपर भार्मुक्वा मा आवतु हतु ब्राम्मन परंपरामा देव देवियों नी आराधना थती जारे श्रमण परंपरामा त्यागी वितरागी अहंत मनुष्यों नी पूजा थती अन्या आवी श्रमण परंपरा मा अन्या आवी जे श्रमण परंपरा छे एमा एक परंपरा ए निग्रंथ नामे जानी ती हती अन्या निग्रंथ एटले जैनी संसार निग्रंथी छुटी गई छे तेओ आवा निग्रंथ मनुश्यो जीन केवाया पित्रों आम जीन शब्दनों अर्थ करीए तो जीन एटले विजेता थाई जिनने राग दृष पर विज़ाय मेड़ीओ छे ए जीन के अबाए जिनने मन, वाणी अने काया पर विज़ाय मेड़ीदीदो छे ए जीन के अबाए तिवा आ वित्रागी जे मानस जे जीन थायलों छे ए अरीहंत के तीर्थकर तरीखे पन उडखवा माँआ आवे चे अरीहंत नीं एकि व्याख्या करीये तो अरीहंत आटले जैने अंधर ना शत्रू ओ जैने अंदर पुता ना शरीर अंदर ना एनी कामना हो छे एनी अंदर जे देश दरेश चे, आ बद्धाचे शरुत्रूआ न काबू मेडवेओ थे अन्य तेर्थकर अर्था तेर्थ बनाव नार अर्थ वा तो तीर्थ एटले ओवारो के संसार रूपी न दीने पार उथावनार, पार करनार आवो ओवारो आ तीर्थने बाद अधनार तीर्थकर तरीखे उडखाये छे अने आ तीर्थकर नी वाद करू तो मित्रो आ जैन परंपरा मां 24 मां तीर्थकर ए महवीर स्वामी थाया जेमां सौथी पहला तीर्थकर चे ए रूशब देव अने 23 मां तीर्थकर ए पाशवना थता मित्रो आम कहवाई छे कि बद्धा तीर्थकर एक सर्खो उपदेश आपयो चे बद्धा जे तीर्थकर वाद करिये एक थी मांडी ने 24 तीर्थकर नी वाद करिये आ बद्धा जे तीर्थकर ए एक प्रकार नों एक सर्खो उपदेश आपयो हतो महवीर स्वामी अने तेमना पूरो गामी पाश्वनाथ जेचे ए एतिहासी व्यक्तियों होवानू पण मनाई छे अने महवीर स्वामी नी लगबग बे सदी पहला थहल पाश्वनाथ ए बनारसमा रहता हाता अने त्या एमने साधूओनो निग्रंथ संप्रदाई स्थापयो हतो अने आज संप्रदाई मा महवीर स्वामी ना काडमा पण जीवन्त रहो अने एक वाद करू मित्रो तो एउं कहवाय चे के महवीर स्वामी ना जे माता अने पिता चे ए बनने आ धर्म थी आकर्शाएला हता आज जी विद्धमान ँचे जैन धर्मनी आपणे वाद करिये चे आजना जे समयिमा जैन धर्म प्रचलीत छे एन श्थापक महवीर स्वामी चे आजनो जैन धर्मनू जे प्रभूत्व चे ए महवीर स्वामी ना उपदेशों काराणे छे मावीर स्वामीना जन्मनी वाद करिये मित्रो हावे तो मावीर स्वामीनों जे जन्म छे बिहारना वैशाली नगरनी नजिक कुंड गाम मा इस्वीशन पुर्वे पांचोने नववाणों मा थाएलो हतो तेमना जे पिता छे एत एमना माता पिता छे एत रिशला देवी जे वैशाली ना प्रसिद लिंक लिछे वी सर्दार चेटक ना बहन हता अने एमना पिता एसी धर्थ इक्ष्वाकू वंशनाक शत्रिय जाती ना शत्रिय कुंड गाम ना राजा हता मित्रों बहुत माहवीर स्वामी नी वाद करू तो माहवीर स्वामी नी साथे अनेक प्रकार नी अलग अलग परमपराओ के अलग अलग वारताओ के वारताओ के एमना पूर्व जनम नी लईने अनेक प्रकार नी वारताओ जोडाएली छे यह उ कहवाई चेंके जारे महवीर स्वामीनो जन्म न अतो थाएलो यह जन्म थवा न हथो यहां जन्म पूर्वे यह जारे गर्बा अवसतामा हटा त्यारे यहां आजी राजा छे दर्थ आसी देर्थ राजा आने राज्य मा ये समये खुबर जे प्रकार्नी सुक समय एमनू नाम ये वर्धमान राखवा मावियू। एटले, आम महाविर स्वामीनों मोढ नाम ये वर्धमान छे। और ये वर्धमान नाम केम पड़िय। एना साथे एक आ कालपनिक वारता जोडाये ली छे। के एमना जन्म समाये आ प्रकारनी राज्य मां जे सुक सम्रुद्धी मां वधारो थयो और वधारान ना कारणे एमनू नाम वर्धमान राखवा मावियो आप्परांथ बिजी एक वाद करे तो वर्धमान नंदी वर्धन नामे एक भाई और सुधर्षन नामे एक बहन पन हती और वर्धमान छे बाढ़ पन थीज तेम नामा एक निड़ता ना गुण हता एमा एक सरस प्रसंग छे मित्रों कि एक वक्त जारे वर्धमान एक बाड़क हता अने जारे ते अन्य बाड़कों साथे रमता हता तेरे रमता रमता एक साप ए समय जोयो अने आ सापने जोयने बाड़कों भागी गया परन्तु जया वर्धमान पोते जे बाड़क वस्था माहता तेमने आ सापने पकड़ी ने दूर फैकी दिदो अने आवा अनेक प्रसंगो तेमना जीवन साथे जोडाएला छे परन्तु ए वाद तो छे के एमनो निर्भयतानो गुण छे ए आ प्रसंगो ती जानवा मले छे बीजी वाद करू मित्रो तो वर्धमान छे ए वर्धमान मा नानपन थीज वैराग्य वृत्ती नो भाव हतो अने सन्यास तेमना जीवननु लक्ष हतो तेम छताए माता नी इच्छाने मान आपी अने तेमने यशोदा नामनी कन्या साथे लगनuration कर या अने यह शोदा थी एमने प्रिय दर्शनी के प्रिय दर्शना नामे सुन्दर कन्यानों जन्म थायों आगण मित्रों वाद करू तो तेमने जे गुरूत त्याग कर्यों आग गुरूत यागनी जे आवस्था छे ए रित चे के जाचुद aug मातापीता हाया तता त्या सुदी एपोते गुरूत याग ना करीशके जwyn्यास ना लई शक्या परन्तु तो मातापीताना मृत्यूबाद एमने पुता ना मोटा भाई नंदी वर्धन नी याग्ना लई औने 28 वरश नी उमरे एमने गुरू त्याग करियो औने गुरू त्याग करी औने तेओ धर्मनी शोध मा निकड़ी पड़िया एमने पुता नी समग्र संपती दानमा आपी दिदी औने तेओ ग्ण्यान शोध्वा माटे निकड़ी पड़िया आगण मीत्रो वाद करू तो एमनू आ गुरू त्याग पछी एमने जे तपश्या छे ए तपश्या एक खुबज अगत्या नी छे एमने जे उग्र तपश्या करी और उग्रत पश्या पछी एमने जे जैन धर्म प्राप्त कर्यों एपोते जीन थया और जीन थया पछी जे एमने लोकोस दी उपदेश पहुचाड़े और उपदेश और धर्म धिमेदी में फैलतो गयो तो एनी वाद करू मित्रो तो एमने जे उग्रत पश्या नी अने यमनू आ कटोड तप छे ए खुब जी लांबूँ चालियों लगबग बार वरस शुदी आचालियों एमा शरुवातनी वाद करूतों मित्रों शरुवातना एक वरस शुदी लगबग एक वरस शुदी एमना शरीरूपर वस्त्र रहियों परन्तु धीमे धीमे आज ये वस्त्र चे एक खरीन जीन थाई गयों अने आ खरीन जीन थाई गयेला वस्त्र पची येमने वस्त्रनों त्याग पड करि दिदों अने आ पची हैमने बार वरस शुदी आनेक उपसर गो और परिश फोraph वे ट्या अने माव वीरी ए तपोमाई जीवन ती अनेक घटनाओ प एमा एक वात करू तो एक वखत मित्रो एक विच्रण करता करता एक गाम्मा आवे छे अने अहीं तेमने पुपताना पिताना मित्र एक रूशी ना आश्रम मा चातूर मास करवा माटे रोकाई छे आश्रम मा अन्यपन रूशियो के अन्यपन तापस हो छे वर्साद नी मौसम छे अने वर्साद नी आ शरुवातना दीसो मा केटली गायो आवी ने आज जूपडी छे जूपडी नूँ घास खावा लागी जाई छे बधात आपस हो ए आ गायने लाकडी वड़े भगाडे छे परन्तु मित्रो माहवीर स्वामी ध्यानमाज बैसी रहे छे अन्य आ वातनी फरियाद आजे बिजा रूशियो के बिजात आपस हो छे ए त्या जहीने मुख्य जे कुलपती छे मुख्य रूशी छे एमने जहीने क कलिफ थाए ते उचीत न थी अन्य आ घटना पछी तेमने अमुक प्रकार ना पांच व्रत लेए छे आ पछी ये त्या थी निकडी जाए छे अन्य चित्तनी शुद्धी अर्थे सत्य अने ग्ण्याने नी प्राप्ती माटे ए पोताना मा रहेला राग अने द्रेश्मा थी मुक्ती मेडवा माटे कल्लाको ना कल्लाको ध्याना अस्थामा बहसे छे अनेक दिवसोना उपवास करे छे अने आ अनेक दिवसोना उपवास अने तेमनी आ ध्याना अवस्थाना कारणे एमनू जे शरीर छे ए आखु शरीर हाड़ पिंजर जे उथाई जाये छे एमना आजी सक्खत उपफास उचे लगबग एक वर सुधी जैने धर्मना धार्मी ग्रन्तों नी वाद करी तो एमा लखेले उचे के लगबग एक वर सुधी एमने कोई अन्न के पाणी नो त्याग करेलो हतो एक मैना उसुधी एमने पाणी नतु भीदू अन्ने एमना शरीर एक खाली हाड मासनू माडखू थाई गयलो हतो अन्ने आवी सिती मा घणिवार ए गाम मा के नगर मा बिक्षा लेवा जता त्यारे बाड़कों पन एमना थी डरी जता हता तेमनी पाचर कुत्रा दोड़ावता अन्ने एमने घहम मा थी भगाड़ी मुगता क्यार एक पर राजिना गुप्त चरो समझी अन्ने तेमने मार पण मारवामा आवतो पण माहवी रेतो ए सव तरफ संभाव दाखवता तेव आ कुरूर अने घातकी जे प्राजा छे तेमनी वच्चे रहया अने अने कस्टो सहन करया अने अहिंसाने जीवन व्रत बनावियों धैरी अने एक शमानी व्रुत्ती केडवी कोई तेमनो परिचे पुछे तो पण माहवीर स्वामी एकलो जवाब आपत के हूँ पिक्षू छू अने आवी सतत बार वर्ष नी आवी कठोर तपश्याना अन्ते अतप साब्धनाना अन्ते एमने पोताना 42 माह वर्ष वैशाकसूद दशमना दिवसे जांबग नामे गामे रुशी पाली का नदीना किनारे एमने केवड गनान प्राप्त करियों अने आम साची वितरागता अने पून तत्व गनाननी प्राप्ती थाई अन्या आप प्राप्त थाया पछी मानसनों जीवन केवण बने छे एपोते एमने जानियू अन्या माह वीर हवे अरिहंत एटले के मानव विकास ना मुडभुत शत्रूरूप दोशने हननार सिद्ध थाया अन्या आउप्रांथ आप प्राप्त तो करीली दो एमने जण्यान परन्तु हवे एमनू मुड उद्धेश हतू के कई रीते आप प्राप्त थायल जण्यान छे आजे अनुभाव छे ए लोको सुधी पहुचाडे जेती लोकोपण एनो उप्योग करी शके औने लोकोपण धर्म सुधी पहुची शके वित्राग सुधी पहुची शके एमनू हवे मुड धे हतू अन्य एनी माटे आ मान्नाव कल्याण माटे तेमने एक निश्चय करो अन्य पोता ना जीवन क्रमा फेरफार करो पोते जी अवस्था पाम्या हता ती अवस्था सुधी अन्य लोकोपामीशके एना माटे एमने धर्म प्रचार अन्य उप्योपदेश आपवानू निश्चय करो अन्य आ पछीना लगबग त्री स्वर शुधी तेओ अलग-अलग जग्याए फरी विचरण करी अन्य पोता नो उपदेश आपता राया अन्य इस्वीशन पूर्वे पांचोने सत्यासी मा दिवाडीना दिवसे मगदिनी राजधानी राजग्रुहुनी नजीक पावापूरी मा तेओ पोते बौत्तेर मा वर्षे निर्वाण पाम्या मित्रो आ वात करी अपड़े महविर स्वामी ना प्रारंबिग जीवन नी प्रारंबिग जीवन सुधी जीवन मा एमना जन्मती माडी अन्य कईरी ते धर्म सुधी पहुँचे छे अन्य धर्मा मा पहुची अन्य ए जे जैने धर्म जीन थाय छे अन्य आ धर्म मेढवया पछी आ ग्ण्यान मेढवा पछी लोकोस दिया आ गाम आ ग्ण्यानने पहुचाडवा माटे ए अलग लेक जग्याय जैने उपदेश आपे छे मित्रो हवे आपड़े एमना जे उपदेश हो छे एन्य विश्त्रूत रिते जानी शू तो मित्रो आम आपड़े बउद धर्मा अन्य जैने धर्मना उदाय माटे ना कारणों समझे अन्य आ साथे महवीर स्वामी नो जन्म पछी एमनी साथे जोडायल अन्य घटनाओ अन्य आपची एक कई रीते जण्यान प्राप्त करेश है अन्य निर्वान थायए एन्य विश्य आजे विश्त्रूत चर्चा करी हवे पच्छी ना लेक्चर मा मित्रो आपड़े जैने धर्मना उपदेश हो अन्य आपेला आजे उपदेश हो छे कई-कई जग्याए पारा मंता पाहा मंता पाहा